Hello everyone, welcome to Cafe General Studies. आज के इस वीडियो सेक्शन में हम बात करने जा रहे हैं भारत के संविधान के निर्माण के महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाक्रम के सीरीज में 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर 1773 के इस रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर 1947 भारत की स्वतंत्रता के अधिनियम तक जितना भी हम इसके बीच में जितने भी एक्ट्स, चार्टर एक्ट्स या जितने भी अधिनियम वगैरह आएँगे, उन सभी को हम कवर करने जा रहे हैं। आप में से बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आई थी कि सर इस वाले पोर्शन को पूरा एक वीडियो सीरीज़ के माध्यम से समझाने की कोशिश कीजिएगा। तो उसी सीरीज़ में मैं कोशिश करूँगा कि जितने भी आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड इसके महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उन महत्वपूर्ण तथ्यों को 1773 टू 1947 वो इस वीडियो सीरीज़ के माध्यम से मैं आप लोगों तक पहुंचा सकूं। और यदि आप लोगों को लगता है कि इसमें कोई भी पॉइंट छूट गया है या कुछ ऐसा पॉइंट जो मिस हो गया है, उसे आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताने की कृपा करें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो ये 1773 से 1947 तक का जो इतिहास है, इसका जो भी ऐतिहासिक घटनाक्रम है, उस ऐतिहासिक घटनाक्रम को हम दो पार्ट्स में पढ़ेंगे। दो पार्ट्स कौन-कौन से? सबसे पहले 1773 से लेकर के अठारह सौ अट्ठावन तक, जब भारत में भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति नहीं होती है तब तक, और उसके बाद जब जो भारत में कंपनी का शासन खत्म होकर ताज का शासन, ब्रिटिश क्राउन यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से अपना शासन उसके हाथ में आ जाता है, तो वहाँ से लेकर के 1947 भारत की आज़ादी तक का इतिहास और जो ऐतिहासिक घट घटनाक्रम है उसको हम कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पार्ट जो है 1773 से 1858। देखिए, ये कंपनी का शासन या रेगुलेटिंग एक्ट ये आखिर लाया क्यों गया था, ये 1773 में क्यों आया, सबसे पहले हम इस बात को देखते हैं। तो उससे पहले हम देखते हैं कि इससे ठीक पहले का सिनेरियो यदि आपको पता हो तो वहाँ पर क्या हो रहा है कि जो कंपनी के इस द्वारा भारत में पूर्ण रूप से अब अपना नियंत्रण स्थापित कर दिया जाता है। किसके बाद? बक्सर के युद्ध के बाद। सत्रह में बक्सर की लड़ाई होती है। सत्रह में बक्सर की लड़ाई के बाद कंपनी के द्वारा या अंग्रेजी शासन का यहाँ पर क्या होता है, नींव पड़ जाती है। अंग्रेजी शासन यहाँ पर जब नींव इसकी पड़ जाती है तो सत्रह सौ पैंसठ से लेकर के सत्रह सौ बहत्तर तक हम देखते हैं कि भारत में, बंगाल में द्वैत शासन लागू होता है। इसी बीच यहाँ पे क्लाइव के नेतृत्व में जो अंग्रेजी सेना है या जो कंपनी का शासन है, कंपनी का शासन चल रहा होता है। अब सभी को पता है कि क्लाइव भारत में एक सामान्य से सैनिक या सेनापति के रूप में जब भारत में आया था और जब भारत से वो जाता है तो एक व्यक्ति जो खाली हाथ भारत आया है और जो भारत से उसकी वापसी हो रही तो कई जहाज़ों में अपना जो भारत से एकत्र की गई संपत्ति, धन दौलत है, वो ले जाता है इंग्लैंड में। कहने का तात्पर्य क्या है कि इस बीच जितना भी रेवेन्यू कंपनी के द्वारा या कंपनी के इस शासन के दौरान जितना भी रेवेन्यू या जितना भी लाभ हुआ, वो कंपनी को उतना नहीं होके व्यक्तिगत रूप से ज़्यादा होना शुरू हो गया। ठीक है, तो अब इस चीज़ के कारण जो कंपनी का रेवेन्यू था वो ओवरऑल या पर एनम का रेवेन्यू वो कम होता था और जो कंपनी के प्रशासक थे, कंपनी के ऑफिसर्स थे, उनका रेवेन्यू बढ़ता जा रहा था। तो देखा गया कि कंपनी के रेवेन्यू में तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, लेकिन जो ऑफिसर्स हैं वो बड़े धनाढ्य बनते जा रहे हैं। तो ये चीज़ें कैसे हो रही हैं, इन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, इसी चीज़ को नियंत्रित करने के लिए 1773 में हम देखते हैं कि भारत में पहला रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है, जो कि जिसका उद्देश्य ही था कि भारत में कंपनी के नियंत्रण हेतु इसको लाया गया था। ठीक है, कंपनी पर नियंत्रण लगाने के लिए। और इसी के तहत एक केंद्रीकरण की शुरुआत भारत में होती है। ये मान लीजिए बंगाल का गवर्नर है, ठीक है, ये बॉम्बे का गवर्नर, ये यहाँ पर मद्रास का गवर्नर। अब बंगाल का गवर्नर, क्योंकि बंगाल उसमें एक बहुत बड़ा प्रांत था, ठीक है, आधुनिक अगर हम भारत के मानचित्र की बात करें तो ठीक है, ये इस तरीके से अगर हम भारत के मानचित्र, यहाँ पर ये पूरा बिहार उड़ीसा वाला क्षेत्र आ गया, नीचे पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र, इधर असम, तो ये इतना पूरा का पूरा क्षेत्र, लगभग पूरे भारत का अधिकतम हिस्सा बांग्लादेश सहित, वो सारा का सारा किसमें आता था, बंगाल के पास था। तो बंगाल का नवाब या बंगाल का गवर्नर होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या कर दिया गया इस अधिनियम के तहत 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया और उसमें लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग यहाँ पर थे। तो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग को बोला जाता है कि पहले बंगाल के गवर्नर जनरल थे। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। ठीक है, ठीक है, तो बंगाल के पहले गवर्नर जनरल के रूप में अगर हम बोलें तो वो कौन होंगे, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग। ठीक है, अब दूसरा, ब्रिटिश सरकार ने कंपनी पर नियंत्रण हेतु यहाँ पर क्या होगी, एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना दी गई जिसमें 24 सदस्य हुआ करते थे। ठीक, ये क्या, ये क्यों बनाया जा रहा है, ये मैंने जैसे कि बताया कि कंपनी के शासन को नियंत्रित करने के लिए, कंपनी के ऑफिसर्स जो भ्रष्ट होते जा रहे थे उन पर नियंत्रण करने के लिए ही ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनाए गए, जिसमें 24 मेंबर्स की ये एक कमेटी थी। ठीक, अब दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका है कि 1774 में भारत में पहले सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है, जिसके मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा एम्पे थे। इसको दो तरीके से क्वेश्चन पूछता है, भारत में किस अधिनियम के तहत सबसे पहले फर्स्ट सुप्रीम कोर्ट या फर्स्ट उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी, तो आंसर विल बी 1773 का एक्ट। लेकिन भारत में पहले सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई, तब आंसर होगा 1774। ठीक है, तो दो तरीके से इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब नेक्स्ट एक्ट की हम बात करते हैं तो वो है सेटलमेंट एक्ट ऑफ 1781। Settlement act of 1781 actually it was propose, जो ये इसका प्रपोजल था वो था कि 1773 की जो रेगुलेटिंग एक्ट की ड्रॉबैक्स थे, जो भी उसकी खामियां थी, तो उनको एलिमिनेट करने के लिए ही ये प्रपोज किया गया था। ठीक है, इसमें बस इतना सा फैक्ट आपने याद रखना है। नेक्स्ट 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट में हम एक चीज़ देखते हैं, जब हमें पता है कि 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया था तो उसमें गवर्नर जनरल बनाया गया। ठीक है, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बोला गया। तो जब बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल यहाँ पर बोल दिया जाता है तो इसकी एक कार्यकारिणी बनाई जाती है या वर्किंग कमेटी इसकी बनाई जाती है जिसमें चार मेंबर बनाए गए। ठीक है, लेकिन 1784 के इस पिट्स इंडिया एक्ट के तहत इसकी इस कमेटी में से एक सदस्य को निकाल के अब टोटल नंबर कितने कर दिए गए इसमें, तीन। डायरेक्ट कभी पूछ लेता है कि बंगाल के गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में से चार सदस्यों में से जो संख्या, चार सदस्यों में से जो सदस्य संख्या थी वो तीन कब कर दी गई थी, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट काम क्या होता है, दूसरा इंपॉर्टेंट काम ये होता है इसमें पिट्स इंडिया एक्ट के तहत अगर हम देखें तो यहाँ पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अभी बनाया गया था किसके तहत, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। अब इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का काम सीमित करके क्या कर दिया गया कि ये केवल कंपनी के व्यापारिक मामलों को देखेगी, लेकिन कंपनी के राजनीतिक मामलों को देखने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल की यहाँ पर स्थापना कर दी जाती है। डायरेक्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, भारत में कंपनी के शासन को या राजनीतिक कार्य को नियंत्रित करने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना कब की गई, 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। ठीक है, इसके बाद हम दूसरा जो इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं वो है सत्रह सौ छियासी का 1786 का संशोधनात्मक अधिनियम। लॉर्ड कॉर्नवालिस यहाँ पर भारत में गवर्नर जनरल बन के आते हैं, कार्यकाल सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे तक वो यहाँ पर रहते हैं। तो इस दौरान उन्होंने अपने लिए विशेष तौर पर ये संशोधनात्मक अधिनियम ये लाए थे। इसमें इन्होंने क्या प्रावधान किए, इसमें प्रावधान ये किए कि जो गवर्नर जनरल के पास अब मुख्य सेनापति की शक्तियाँ भी वहाँ पर आ गई हैं। ठीक है, अब मुख्य सेनापति की शक्तियाँ जब आ गई हैं तो अभी तक तो गवर्नर जनरल के पास क्या है कि वो रेवेन्यू सिस्टम वगैरह को भी देख सकता था। अब उसके पास सैन्य शक्ति भी आ गई, ठीक है? तो इसका मतलब रेवेन्यू भी आ रहा है, सैन्य शक्तियाँ भी आ रही हैं तो धीरे धीरे देख रहे हैं ना कि किस तरीके से अब कंट्रोल स्थापित करना शुरू कर रहे हैं, ठीक है? कहने का मतलब क्योंकि भारतीयों के ऊपर अंग्रेज़ जो यहाँ पे ब्रिटिश सत्ता थी, वो कभी ये नहीं चाहती थी कि भारतीयों को छोड़ा जाए। वो धीरे धीरे भारतीयों को अपनी पैठ बनाना चाह रही थी। तो धीरे धीरे जब भारतीयों पर अपना पैठ ये बनाना चाह रहे हैं तो इसके तहत ही इसमें क्या कर रहे हैं कि ये छोटे मोटे छोटे मोटे ऐसे प्रावधान ये लाते थे, जिनके द्वारा ये लगता था कि भारतीयों के हित में काम कर रहे हैं। लेकिन अगर दूरदृष्टि अगर देखें तो ये अपने स्वयं के फ़ायदे के लिए ही ये सारी चीज़ें की जा रही थी, ठीक है? तो सत्रह सौ छियासी के संशोधनात्मक अधिनियम में गवर्नर जनरल के पास मुख्य सेनापति की शक्तियाँ आ गई थी। दूसरा, कॉर्नवालिस के लिए ही यह विशेष अधिनियम लाया गया था, जैसे मैंने बताया। अब गवर्नर जनरल के पास एक और यहाँ पर अधिकार यहाँ पर आ गए। इसके तहत क्या कर दिया गया कि विशेष परिस्थितियों में वो अपनी परिषद के निर्णय को रद्द करने और अपने निर्णय लागू करने का उसके पास विशेष अधिकार आ गया था, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें संशोधनात्मक अधिनियम सत्रह सौ छियासी के तहत हम देख सकते हैं। इसके बाद आता है सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। इस चार्टर एक्ट के तहत एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जो मैंने बताया था, बोर्ड ऑफ कंट्रोल की जब स्थापना की गई थी, इस बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों का जो वेतन है अब वो इंडियन ट्रेजरी से ही दिया जाएगा, मतलब भारतीयों के कोष से ही, भारतीयों के कोष से ही उन ऑफिसर्स का भी यहाँ पर जो वेतन है वो दिया जाना तय किया गया था। नेक्स्ट, 1813 का चार्टर एक्ट। सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले जो एग्जाम में चार्टर एक्ट्स हैं उनमें से जो पूछे जाने वाले चार्टर एक्ट, एक 1813 का, एक 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, इसके बाद 33 का आएगा और इसके बाद आएगा एक 1753। ये तीनों के तीनों जो अब आएंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखिएगा। सत्रह सौ तिहत्तर को हमने देख लिया अच्छे से। अब 1813 के चार्टर एक्ट में क्या बातें कहेगी, इसमें अभी तक क्योंकि सत्रह सौ तिहत्तर में जब हमारे पास रेगुलेटिंग एक्ट आता है तो उसमें एक प्रावधान और किया गया कि प्रत्येक 20 वर्षों के लिए कंपनी को व्यापारिक एकाधिकार दे दिए गए थे। कंपनी को व्यापारिक एकाधिकार देने का मतलब कि भारत में जो व्यापार होगा उस पर एकाधिकार, मोनोपोली किसकी होगी, ईस्ट इंडिया कंपनी की ही होगी। अब इसके तहत सत्रह सौ तिहत्तर के इस एक्ट के तहत तभी हमने देखा था कि सत्रह सौ तिरानवे में चार्टर एक्ट दूसरा आया था, सत्रह सौ तिरानवे के बाद अठारह सौ तेरह में ये तीसरा चार्टर एक्ट आता है। इसके तहत अब क्या करेंगे कि जो कंपनी के पास व्यापारिक अधिकार थे, एकाधिकार जिनको हम मोनोपोली बोल सकते हैं, ट्रेड मोनोपोली, वो दो चीज़ों पर ही सीमित हो गई, अर्थात बाकी चीज़ों में जो उनका व्यापारिक अधिकार था वो समाप्त हो गया। अब 1833 के चार्टर एक्ट और अट्ठारह सॉरी तेरह के चार्टर एक्ट और तैंतीस के चार्टर एक्ट में से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनता है, वो ये बोलेगा क्वेश्चन कि चाय और चीन के साथ व्यापार को लेकर ही कंफ्यूजन में वो क्वेश्चन कंफ्यूज क्रिएट करता है।
आप ठीक है, कन्फ्यूजन क्रिएट कैसे होगा? क्वेश्चन ये पूछेगा कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पूर्ण व्यापारिक एकाधिकार कब समाप्त कर दिया गया, ठीक है, तो उसके लिए आएगा जब पूर्णतः समाप्त हो जाएगा तो 1833 का। कंपनी में जो भारतीय व्यापार पर एकाधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी का था, उसका चाय और चीन के साथ व्यापार पर एकाधिकार कब तक बना रहा, ठीक है, अगर इसकी अगर हम बात करेंगे तो 1833 तक ये चाय और चीन के साथ व्यापारिक एकाधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी के बने रहे। लेकिन चाय और चीन के अलावा, ठीक है, चाय का व्यापार और चीन के साथ व्यापार के अलावा ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में व्यापारिक एकाधिकार कब समाप्त किया गया, तो आंसर 1813 होगा। दोनों क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखिएगा, ये किसी भी प्रकार से क्वेश्चन घुमा फिरा के वो पूछ सकता है, ठीक है। तो हमने देख लिया चाय के साथ व्यापार, चीन के साथ व्यापार ये बना रहा, बाकी सारे एकाधिकार खत्म हो गए। सभी अंग्रेज व्यापारियों को भारत से व्यापार करने की छूट दे दी गई। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये देखिएगा कि जो ईसाई धर्म प्रचारक थे, इन ईसाई धर्म प्रचारकों को भारत में अपने धर्म के प्रचार प्रसार की आज्ञा यहाँ पर मिल गई। जो भी हमारे यहाँ पर क्रिश्चियन मिशनरीज थी, उन किस क्रिश्चियन मिशनरीज को यहाँ पर अलाउंस अब मिल गई, वो भारत में आके अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते थे। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे, ईस्ट इंडिया कंपनी की आय से भारतीयों की शिक्षा के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए व्यय करने की व्यवस्था इस एक्ट के माध्यम से की गई। एसएससी सीजीएल में ये क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट ईयर, लास्ट ईयर्स या उससे मतलब एक दो साल पहले ये क्वेश्चन पूछा गया था, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि किस एक्ट के तहत ये प्रावधान किया गया था, तो 1813 का चार्टर एक्ट आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट 1833 का चार्टर एक्ट, इसके तहत क्या बात कही गई, हम देखते हैं कि जो केंद्रीकरण की शुरुआत सत्रह सौ तैंतीस सॉरी तिहत्तर में की गई थी, मैंने जैसे बताया था कि वहाँ पर बंगाल के गवर्नर को, बंगाल का गवर्नर जनरल यहाँ पर जब नियुक्त किया गया था, उस पर अंतिम रूप अब इसको देते हुए अब इसको बंगाल का गवर्नर जनरल ही ना कह के पूरे के पूरे ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र जो भी है भारत का, उस ब्रिटिश आधिपत्य के भारतीय क्षेत्र का गवर्नर जनरल इसको कह दिया गया, जिसके तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल घोषित कर दिया गया और पहले भारत के गवर्नर जनरल बने थे Lord William Bentinck. Important question note down कर लीजिएगा, ठीक है। तो भारत के पहले गवर्नर जनरल इस अधिनियम के तहत कौन बने थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक, 1833 के अधिनियम के द्वारा, ठीक है। अब भारत का जो कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार था पूर्णतः समाप्त कर दिया था। चाय का व्यापार और चीन के साथ व्यापार, इन दोनों को भी अब क्या कर दिया गया, इन दोनों पर भी व्यापारिक एकाधिकार कंपनी का समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट, अब ईस्ट इंडिया कंपनी को विशुद्ध रूप से एक प्रशासनिक निकाय, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया और यह निश्चित किया गया कि भारतीय प्रदेशों का प्रशासन अब ब्रिटिश सम्राट के नाम से किया जाएगा, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब इस एक्ट के तहत भारत में पूर्ण रूप से केंद्रीकरण की शुरुआत की गई थी और अंग्रेज़ों को बिना अनुमति पत्र के ही भारत में आने रहने की आज्ञा दे दी गई और वो चाहें तो भारत में भी अपनी भूमि खरीद सकते थे। अब एक इम्पोर्टेंट फैक्ट जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, जो मैंने बताया था, 1773 में गवर्नर जनरल की एक कार्यकारिणी बनाएगी जिसमें चार सदस्य रखेगी। सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट के तहत इन चार सदस्यों में से एक सदस्य को हटा के इसकी संख्या तीन कर दी गई। इसके बाद 1833 के एक्ट के द्वारा इस तीन सदस्यों में एक और सदस्य को पुनः जोड़ के इसकी संख्या चार हो गई गवर्नर जनरल की वर्किंग कमेटी में। और जो चौथा सदस्य था, ये फोर्थ मेंबर था, इसको लाया गया किसको? मैकाले को। और मैकाले को एक विधि सदस्य के रूप में यहाँ पर लाया गया। यही बोलता है कि गवर्नर जनरल की परिषद में एक चौथा सदस्य विधि सदस्य के रूप में बढ़ा दिया गया और लॉर्ड मैकाले भारत में पहला विधि विशेषज्ञ था। ठीक है, अगली बात, इस एक्ट के माध्यम से ये बात सुनिश्चित की गई कि भारत में दास प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट। और इसी के तहत 1833 के एक्ट के तहत ही जब ये चीज़ें घोषित होगी तो 10 साल बाद 1843 में भारत से दास प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया, या दास प्रथा को भारत से 1843 में इसका उन्मूलन कर दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट अब आता है अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के तहत हम देखते हैं, इसमें एक बात कही गई कि कंपनी भारत में अब तब तक शासन कर सकती थी जब तक ब्रिटिश संसद न चाहे, अर्थात अन-, असीमित समय के लिए भारत में कंपनी के शासन को मान्यता दे दी गई। लेकिन वो बोलते हैं ना कि कब क्या होगा किसी को नहीं पता होता। जब कंपनी के खाने के दिन आए या जब कंपनी को अनंत काल के लिए भारत में शासन चलाने की छूट मिल गई, संसद जब तक न चाहे तब तक वो शासन चला सकती थी। तो नियति का खेल देखिए, अठारह सौ तिरपन में ही जब ये चीज़ें मिली तो अठारह सौ सत्तावन में जब, अ, भारत में पहला स्वतंत्रता संग्राम हो जाता है तो अठारह सौ सत्तावन के इस स्वतंत्रता संग्राम में कंपनी ने या यूँ कहें कि ब्रिटिश शासन ने इसको एक चुनौती के रूप में लिया और उन्होंने सेल्फ एनालिसिस किया इसका और पाया कि अब भारत में कंपनी का शासन जो है वो कंपनी के नियंत्रण से बाहर है। जब कंपनी के नियंत्रण से भारत का शासन बाहर है तो कंपनी को जो असीमित काल के लिए या असीमित समय के लिए भारत में शासन की आज़ादी दी थी उसको पूर्ण रूप से समाप्त करते हुए ब्रिटेन की जो संसद थी या ब्रिटिश क्राउन जो थे उन्होंने भारत का शासन प्रत्यक्ष अपने नियंत्रण में ले लिया। और इस तरीके से यहाँ पर हम पूरे का पूरा कायापलट होता देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अठारह सौ तिरपन के इस चार्टर एक्ट के तहत, अ, असीमित काल के लिए कंपनी को, अ, छूट दे दी गई थी शासन करने की। दूसरा, इसमें से जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे उसमें जो पहले इनिशियली सदस्य थे 24, उसको घटा के 18 कर दी गई, ठीक है। विधि सदस्य को गवर्नर जनरल की परिषद का पूर्ण सदस्य बना दिया गया, अर्थात जो लॉर्ड मैकाले थे अब वो वर्किंग कमेटी या गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी के पूर्णकालीन सदस्य हो गए थे, ठीक है। और दूसरी बार इसने पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद में विधायी और प्रशासनिक कार्य को अलग कर दिया, जिसके तहत छः नए पार्षद जोड़े गए जिन्हें विधान परिषद या विधायी सदस्य कहा गया। या दूसरे शब्दों में अगर कहें कि गवर्नर जनरल की एक के लिए एक नई विधान परिषद का गठन किया जिसे भारतीय केंद्रीय विधान परिषद कहा गया। और इन छह सदस्यों में से चार सदस्यों को चुनाव बंगाल, मद्रास, मुंबई और आगरा की स्थानीय भारतीय सरकारों के द्वारा किया जाना था। अब जब ये चीज़ें आ रही हैं तो गवर्नर जनरल की एक वर्किंग कमेटी है, यहाँ पे गवर्नर जनरल, ठीक है, गवर्नर जनरल इसका एक केंद्र बिंदु है, उसके चार सदस्य हैं। अब इन चार सदस्यों को ये पूरी एक वर्किंग कमेटी होगी जिसको हम बोल सकते हैं इसकी जो कार्यपालिका, ठीक है। अब इसमें हम इसके अलावा भी छः सदस्य बाहर से और ऐड कर रहे हैं, ठीक है। अब ये विधायी सदस्य कहा गया इनको, ठीक है। और जो विधायी सदस्य या विधायिका ये होगी, इसकी एक वर्किंग कमेटी है, कार्यपालिका है। तो एक तरीके से देखना ना, कार्यपालिका होगी, विधायिका होगी, ठीक है। न्यायपालिका भारत सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर के माध्यम से ऑलरेडी विद्यमान है। तो भारत में कुल मिला के एक तरह से हम देख रहे हैं कि एक पूरा संसदीय प्रणाली का यहाँ पर पूरा सृजन हो रहा है, पार्लियामेंट्री सिस्टम की शुरुआत हो रही है। इसीलिए बोला जाता है कि अठारह सौ तिरपन के एक्ट के द्वारा भारत में पहली बार संसदीय प्रणाली की भी व्यवस्था की गई थी, अर्थात संसदीय व्यवस्था या पार्लियामेंट्री सिस्टम की भी शुरुआत होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखिएगा, ठीक। और अठारह सौ तिरपन के एक्ट के द्वारा एक और चीज़ यहाँ पर मिलती है, वो क्या थी कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा चूँकि सत्रह सौ छियासी में ही भारत में सिविल सेवाओं का प्रारंभ तो कर दिया गया था, उसको जनक के रूप में यहाँ पर माना जाता है, लेकिन अठारह सौ तिरपन के एक्ट के द्वारा भारत में अब ये सुनिश्चित किया गया कि जितनी भी सिविल सेवाएँ होंगी या सिविल भर्तियाँ होंगी, आईसीएस की जो परीक्षा होंगी, उनमें जो भी ऑफिसर्स या जो भी नियुक्तियाँ होंगी वो ओपन कंपटीशन के माध्यम से होंगी, प्रतियोगिताओं के द्वारा शुरू की जाएँगी। इससे पहले तक क्या होता था कि जो उनके अपने चहेते होते थे या ब्रिटिश सरकार के जो भी you know खासम खास उनके जो थे उन्हीं को इसमें भर्ती किया जाता। लेकिन अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के द्वारा पहली बार भर्तियाँ ओपन की गई, प्रतियोगिता प्रारंभ कराई गई, प्रतियोगी परीक्षाओं की यहाँ पर शुरुआत होती है। और इसी के तहत अठारह सौ तिरसठ में हम देखते हैं कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी के रूप में भारत में पहले व्यक्ति ऐसे होते हैं या पहले भारतीय व्यक्ति होने का गौरव प्राप्त होता है जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज में सफलता प्राप्त की थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अपने इसको ध्यान में रखनी है, ठीक। अब यहाँ तक तो हुआ सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अट्ठारह सौ तिरपन तक का ये जो टेन्योर है, या यूँ कहें कि अट्ठारह सौ अट्ठावन तक का ये जो टेन्योर है, यहाँ पर तक हम एक पार्ट। अब इसी बीच क्या हो जाता है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हो जाता है। कंपनी या यूँ कहें कि वहाँ पर हम सभी जानते हैं, उसको हम आने वाली सीरीज़ में भी कवर करेंगे कि किस तरीके से जो क्या-क्या इसके कारण थे, उन कारणों की वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। पहला स्वतंत्रता संग्राम इसको बोला जाता है, पहला सैन्य विद्रोह को ही बोलते हैं, अंग्रेज इसको छुटपुट सैन्य घटना के रूप में वर्णन करते हैं इसका, ठीक है। तो अपने अपने जो इतिहासकार थे, जो जहाँ का इतिहासकार होगा वो उस दृष्टि से इसका वर्णन करता है। फिर जब ये सारी चीज़ें घटनाक्रम हो जाती हैं तो इसका ब्रिटेन की सरकार के पास इसका जब मैसेज आता है तो उन्हें लगता है कि अब कंपनी का शासन जो है, कंपनी का नियंत्रण जो है भारत में अब समाप्त हो रहा है धीरे धीरे। उनकी असफलता है और उनकी इसी असफलता का परिणाम था कि कंपनी का शासन अब समाप्त कर दिया गया। अब भारत में जो शासन है वो ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया, ठीक है। और जब ये चीज़ें होती हैं भारत में तो सबसे पहले जो भारत में गवर्नर जनरल का पद था, ठीक है, भारत में क्या उस गवर्नर जनरल के पद को हटा के उसका नाम बदल दिया जाता है और अब कर दिया जाता है इसको वाइसराय, ठीक है। तो वाइसराय और गवर्नर जनरल अठारह सौ सत्तावन या अठारह सौ अट्ठावन से पहले भारत में जो गवर्नर जनरल हैं वो गवर्नर जनरल के रूप में कार्य कर रहा है, लेकिन जो अठारह सौ अट्ठावन के बाद से आगे को जो भी होगा वो वाइसराय के रूप में काम करेगा। वाइसराय जो कि प्रतिनिधि थे, एक प्रतिनिधि है किसका, ब्रिटिश क्राउन का। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपने आपसे कि जो गवर्नर जनरल है और वाइसराय है, इन दोनों में अंतर क्या है। तो इन दोनों में स्पष्ट अंतर यही है कि गवर्नर जनरल और वाइसराय, जब इसके पास एडमिनिस्ट्रेटिव पावर जो होगी, ठीक है, जब वो प्रशासक के रूप में काम कर रहा है, कोई व्यक्ति भारत में ही प्रशासक के रूप में काम कर रहा है, तो वो कहलाएगा गवर्नर जनरल, ठीक है, जैसा कि हमने देखा अभी तक सारा का सारा। लेकिन वो व्यक्ति अगर उसके एम्बेसडर के रूप में काम कर रहा है, उसके दूत के रूप में, किसके, ब्रिटिश क्राउन के दूत के रूप में, ब्रिटिश क्राउन के एम्बेसडर के रूप में अगर वो काम कर रहा है तो वो कहलाएगा वॉइसरॉय, ठीक है। तो गवर्नर जनरल और वॉइसरॉय में ये अंतर आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम की, और अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के तहत, ठीक है, इसको भारत को, भारत के शासन को अच्छा बनाने वाला अधिनियम इस नाम से भी ये विख्यात है। ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया था। गवर्नर जनरल का जो पद है उसका नाम बदलकर भारत का वायसराय कर दिया गया, और इसी के तहत भारत में पहली बार जो फर्स्ट वायसराय बने थे वो कौन थे, लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। और दूसरा पिट्स इंडिया एक्ट के तहत भारत में जो नियंत्रण बोर्ड, नियंत्रण बोर्ड या बोर्ड ऑफ कंट्रोल को स्थापित किया गया था और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ, तो इन सभी को ये माना जाता है कि जब भारत में यूँ कहें कि सत्रह सौ चौहत्तर के, सत्रह सौ चौरासी के इस एक्ट के द्वारा जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनता है तो ये एक तरीके से डायरकी है, दो द्वैत शासन है। कोई आ, मतलब बोर्ड ऑफ कंट्रोल अपना अलग काम कर रहा है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपना अलग काम कर रहा है। तो इसको माना जाता है भारत में, भारतीय प्रांतों में, ठीक है, प्रांतों में क्या द्वैत शासन की शुरुआत जो है पिट्स इंडिया एक्ट के तहत मानी जाती है। और इसी के तहत लेकिन अठारह सौ अट्ठावन में इसका अंत कर दिया जाता है। क्या कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को भी समाप्त कर दिया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल को भी समाप्त कर दिया गया और इसके स्थान पर लाया गया भारत का राज्य सचिव, सेक्रेटरी स्टेट, इसका एक पद सृजित किया गया जिसमें पंद्रह सदस्यीय टीम होती थी और ये इसका स्थान ले लिया किसने, सेक्रेटरी स्टेट ऑफ इंडिया ने, ठीक है। और इसके तहत भारत का जो पहला राज्य सचिव था वो था चार्ल्स वुड, ठीक है। अगला, इसने भारत में मुगल सम्राट के पद को भी क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हम देखते हैं कि अंतिम जो मुगल बादशाह थे कौन, बहादुर शाह जफर। इसी वजह से उनको बोला गया क्योंकि अठारह सौ अट्ठावन के बाद से कंपनी ने या ब्रिटिश शासन ने भारत में मुगल सम्राट का पद ही क्या कर दिया था, समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट आता है अठारह सौ इकसठ का भारत परिषद अधिनियम। अठारह सौ इकसठ के भारत परिषद अधिनियम के तहत जो इम्पोर्टेंट बातें हैं ये है कि अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग ने तीन भारतीयों को विधान परिषद में मनोनीत किया था। ये बार बार पूछा जा सकता है, यूपीएससी में ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव, इनको लॉर्ड कैनिंग के द्वारा विधान परिषद में मनोनीत किया गया था सबसे पहले। दूसरा, मद्रास और मुंबई प्रेसिडेंसी को विधायी शक्तियाँ दोबारा देकर भारत में विकेंद्रीकरण की शुरुआत की गई थी, ठीक है, विकेंद्रीकरण की शुरुआत की गई थी और ये विकेंद्रीकरण का अंतिम रूप हमें जाकर मिलता है 1937 में, जब प्रोविंसेस या प्रांतीय 1935 के अधिनियम के तहत जब भारत में आ, आ, सर, जो सत्ता है या सत्ता का जो डिवीजन ऑफ पावर्स है, डिवीजन ऑफ पावर्स भारत में लागू की जाती है, तो उसमें हम देखते हैं कि प्रांत और प्रिंसली स्टेट्स के फॉर्म में वहाँ पर वो बढ़ जाते हैं। तो प्रांतों के पास भी अपने समवर्ती सूची, राज्य सूची, संघ सूची, ठीक है ना, इस तरीके से जो सब्जेक्ट्स हैं वो डिवाइड किए जाते हैं। कहने का मतलब अब पावर का डिसेंट्रलाइजेशन शुरू हो रहा है। तो इसी को मैंने आप सभी की सहूलियत के लिए यहाँ पर ये चार फैक्ट आपने याद रखने हैं। अगर वो पूछता है भारत में केंद्रीकरण की शुरुआत का पहला स्टेप, केंद्रीकरण की शुरुआत का पहला स्टेप कहने का तात्पर्य क्या है कि भारत की जो जैसे गवर्नर जनरल बोला था ना कि बंगाल का गवर्नर, बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में जाना जाएगा, अर्थात जो अदर बम्बई है, मद्रास है, ठीक है, अन्य जगहों के जो हैं, अब वो भी इसके अधीन आ गए, बंगाल के गवर्नर जनरल। तो शुरुआत हो गई। अब बंगाल के गवर्नर जनरल को पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया तो भारत का गवर्नर जनरल बोला गया। ये कब बोला गया? 1833 में। इसका मतलब भारत में केंद्रीकरण का आखिरी स्टेप या पूर्ण रूप से केंद्रीकरण कब कर दिया गया भारत में ब्रिटिश शासन का? 1833 में। इसी तरीके से अब जब बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल बना के पूरा एक के, पूरे भारत के जो जो ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र है भारत में, उसका कंट्रोल डायरेक्ट गवर्नर जनरल के पास आ गया। तो अठारह सौ इकसठ में क्या गया कि अब भारत में विकेंद्रीकरण की शुरुआत होगी। विकेंद्रीकरण की शुरुआत कहने का मतलब अब अलग-अलग स्टेट्स को या अलग-अलग रजवाड़ों को, अलग-अलग प्रोविंसेस को उनके पास अपनी अपनी शक्तियाँ दे दी गई। उनको विधान परिषद अब हम देखेंगे आगे कि उनको अपनी अपनी विधानसभाएं बनाने का अधिकार दे दिया गया। वो अपनी विधानसभाओं में अपने लिए अपने नियम कानून बना सकते थे, कुछ कुछ चीज़ों को छोड़ के। जैसे जो रजवाड़े थे, रजवाड़ों को क्या बोल दिया गया कि वो अपने एक्सटर्नल अफेयर्स, अपने फॉरेन अफेयर्स जो और एक्सटर्नल डिफेंस वगैरह, इनको ब्रिटिश सत्ता देखेगी, बाकी आप अपना लगे रहो। ऐसी प्रोविंसेस में अलग-अलग जो बड़े-बड़े राज्य थे, जैसे अवध हो गया, मध्य अवध हो गया, जैसे बंगाल हो गया, जैसे बम्बई हो गया, इनको भी अपनी अपनी धीरे-धीरे वो ब्रिटिश सरकार क्या करेगी, शक्तियाँ देना या इनको अपनी अपनी पावर्स इनको वापस देना शुरू कर देगी। इसका मतलब अब वो डायरेक्ट कंट्रोल ब्रिटिश सरकार का तो होगा, लेकिन अपने लिए भी नियम कानून बना सकते थे। ठीक है, तो विकेंद्रीकरण का मतलब शक्तियों का बंटवारा और केंद्रीकरण मतलब शक्तियों का एकीकरण, एक ही जगह से वो शक्तियां लागू की जाएंगी। ठीक है, तो ये चार क्वेश्चंस आपके लिए, इनको नोट कर लीजिएगा आप। नेक्स्ट हम देखते हैं कि इस अधिनियम के द्वारा भारत में लॉर्ड कैनिंग के द्वारा 1859 में प्रारंभ की गई पोर्टफोलियो सिस्टम को भी मान्यता प्राप्त की गई। अर्थात जो विभागीय पद्धति थी, विभागों का बंटवारा था, ठीक है, वो विभागों का बंटवारा भी यहाँ पर आ, होना शुरू हो गया, या यूँ कहें कि अब मंत्रिमंडलीय प्रणाली को भी भारत में अपनाई गई। ठीक है, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम कब आता है भारत में? पार्लियामेंट्री सिस्टम की शुरुआत कब होती है? अठारह सौ तिरपन के एक्ट के द्वारा। भारत में मंत्रिमंडलीय या कैबिनेट सिस्टम या पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत कब होती है? अठारह सौ इकसठ के द्वारा। ठीक है, और एक अन्य चीज़, भारत में जो गवर्नर जनरल है या वाइसराय अब जिसको हम बोल रहे हैं, उसको अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान हो गई। अध्यादेश मतलब आप सभी जानते हैं कि जब संसद का कोई सत्र न चल रहा हो, राज्यसभा लोकसभा की अनुपस्थिति में, या राज्यसभा तो परमानेंट है, जब संसद का कोई सत्र न चल रहा हो तो उस दौरान अगर को राष्ट्रपति चाहे तो कोई बिल है उसको मान्यता दे सकता है, जिसको हम बोल सकते हैं अध्यादेश। तो भारत में अध्यादेश देने का जो सिस्टम है ये कब से शुरू हो गया? अठारह सौ इकसठ में वॉइसरॉय को ये प्राप्त हो गया था। ठीक, अब अठारह सौ बयानवे का भारत परिषद अधिनियम, इसके तहत क्या है कि केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद में अतिरिक्त गैर सरकारी सदस्यों की संख्या बढ़ा दी गई। इन सदस्यों की नियुक्ति के लिए एक समिति परोक्ष रूप से चुनाव का प्रावधान किया गया और जो इसे निश्चित निकायों की सिफारिश पर की जाने वाली नामांकन प्रक्रिया का, हालाँकि चुनाव शब्द का वहाँ पर प्रयोग नहीं होता है, लेकिन एक नामांकन प्रक्रिया शब्द यहाँ पर आता है, इसको डिफाइन किया गया था, ठीक है। 1909 का भारत परिषद अधिनियम बहुत इंपॉर्टेंट, जिसको बोला जाता है मार्ले मिंटो सुधार, ठीक है, मार्ले मिंटो सुधार। ये आपने जब आप स्वतंत्रता संग्राम पढ़ेंगे, ठीक है, तो उसके तहत भी आप इसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए 1909 का जो भारत परिषद अधिनियम है उसके तहत क्या किया गया था, मार्ले मिंटो सुधार जिसको हम बोलते हैं, मार्ले उसमें भारत के राज्य सचिव थे और मिंटो, लॉर्ड मिंटो उसमें भारत के वॉइसरॉय थे, ठीक है। तो इसमें क्या गया कि केंद्रीय परिषद में सदस्यों की संख्या को बढ़ा के 16 से क्या कर दी गई, 60 कर दी गई। और इसके अंतर्गत पहली बार किसी भारतीय को वायसराय और गवर्नर के कार्य परिषद के साथ एसोसिएशन बनाने का प्रावधान दिया गया था। और इसी के तहत सत्येंद्र नाथ सिन्हा जो थे वायसराय की कार्यकारिणी परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने थे। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट अब मैं बताने जा रहा हूँ वो है, आप में से सभी को, लगभग सभी को पता होगा कि इस अधिनियम के तहत पृथक निर्वाचन के आधार पर मुस्लिमों के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन प्रतिनिधित्व, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया और मुस्लिम सदस्यों का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही कर सकते थे, ठीक है। और जब ऐसा हो गया तो इस तरीके से लॉर्ड मिंटो जो है, वायसराय जो है, उसको बोला गया कि सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में भारत में जाना गया। या यूँ कहें, ये फैक्ट आपको समझ में आया ना, ये फैक्ट समझ में आया, इसका मतलब समझ रहे हैं ना कि जो जैसे मुस्लिम कम्युनिटी है, ये एक पूरा कोई क्षेत्र है, इस क्षेत्र में से अगर इस क्षेत्र में मुस्लिम कम्युनिटी है, ठीक है, तो मुस्लिम कम्युनिटी इस क्षेत्र में रह रही है, तो यहाँ पर से जो भी व्यक्ति अब कार्यकारिणी में चुना जाएगा उस व्यक्ति का जो चुनाव होगा वो यही मुस्लिम लोग करेंगे। और वो जो कैंडिडेट होगा, मतलब कैंडिडेट भी इसमें क्या होगा, मुस्लिम होगा। और इस मुस्लिम कैंडिडेट को जब ये पूरा का पूरा क्षेत्र अगर मिल गया है तो अब भारत में क्या है, एक तरीके से यहाँ पर जो माइनॉरिटी होगा, जो हिंदू यहाँ पर रह रहा होगा, वो यहाँ पर रहेगा नहीं रहेगा, क्योंकि उसको पता है अगर वो यहाँ पर रह रहा है और चाहता है कि मैं उसका प्रतिनिधित्व करूँ तो वो नहीं कर सकता, तो उसको यहाँ पर से जबरदस्त क्या है, उसको शिफ्ट होना है इस तरफ, ठीक है। तो एक तरीके से दो धड़ों में बांटना शुरू हो गया आ, समाज, या यूँ कहेंगे क्षेत्र विशेष जो है वो हिंदू और मुस्लिम के रूप में। इसलिए यहाँ पर हम बोल रहे हैं लॉर्ड मिंटो, इनको सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में भारत में जाना गया है। 1919 का भारत परिषद अधिनियम, अगेन जिसको हम बोलते हैं मोनफोल्ड, मोनफोल्ड एक्ट, ठीक है, या मोंटेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार जिसको हम बोल सकते हैं। 1990 का 19 का भारत सरकार अधिनियम जो कि 1921 से लागू हुआ था, इसको मोंटेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा जाता है। 20 अगस्त 1917 को ब्रिटिश सरकार ने पहली बार घोषित किया था कि उसका उद्देश्य भारत में क्रमिक रूप से उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना है। उत्तरदायी सरकार मतलब रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का मतलब वो किसी आ, ऐसी एक ऐसी सरकार जो, जैसे मैं बोलूँ कि भारत में अभी मोदी जी की सरकार है, मोदी जी की सरकार है तो उनकी जो कैबिनेट है वो कैबिनेट अभी किसके प्रति, मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी है? यहाँ पे संसद के प्रति उत्तरदायी, अर्थात उत्तरदायी है, उत्तरदायी सरकार है। ऐसे ही जो भी सरकार उसमें अंग्रेजी सरकार होगी, उस अंग्रेजी सरकार के जो भी काम होंगे उनकी जवाबदेही किसके प्रति होगी? जो अन्य सदस्य उनकी कार्यकारिणी में चुने गए हैं और वो सारे के सारे लोगों के प्रति ही उनकी जवाबदेही है, अर्थात उत्तरदायी सरकार का समझ, कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं ना कि उत्तरदायी सरकार का मतलब क्या है? रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट में आपको जवाब देना पड़ेगा, आप कुछ कर रहे हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें धरातल पर लागू नहीं हो पाई थी। आप सभी जानते हैं कि ये मात्र कागजी कार्रवाई थी या कागजी घोषणा ही अभी तक ब्रिटिश सरकार के द्वारा की गई थी। ठीक है, अगेन दूसरा जो मोंटेग्यू घोषणा है इसको भारतीयों के द्वारा कहा गया था भारत के मैग्ना कार्टा के संज्ञा। भारतीयों में भी विशेषकर कौन से, जो उसमें उदारवादी लिबरल्स थे, उन लिबरल्स के द्वारा इनको बोला गया, इसको बोला गया था भारत का मैग्ना कार्टा। अब इस 1919 के अधिनियम के द्वारा एक और फैक्ट आपने याद रखना है कि भारत में प्रांतों में डायआर्की स्टार्ट होगी। प्रांतों में है, सेंटर में नहीं, केंद्र में नहीं, मैं केंद्र में नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, सेंटर में, प्रांतों में द्वैध शासन व्यवस्था शुरू की गई। अब द्वैध शासन का मतलब जो यहाँ पर डिवीजन ऑफ पावर्स है, ठीक है, विषयों के रूप में तो प्रांतीय विषयों को पुनः दो भागों में बांट दिया गया। मतलब इसका मतलब समझ रहे हैं ना, डायरेक्ट कंसेप्ट क्या है कि डिवीजन ऑफ पावर्स, शक्ति का विकेंद्रीकरण, ठीक है। शक्ति का विकेंद्रीकरण का मतलब क्या है कि सारी की सारी शक्तियाँ अंग्रेजों के पास ही न रह करके कुछ शक्तियाँ भारत के लोगों को भी दो भाई, कुछ शक्तियाँ भारत के प्रांतों को भी दो, कुछ शक्तियाँ यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं इनके पास भी रहनी चाहिए। ये भारत के जो राजा, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का एक विशेष, गांधी जी के नेतृत्व में ये विशेष मांग रहती थी कि भारतीयों को ट्रू डिवीजन ऑफ पावर मिले। आप लोग जो शक्तियाँ हैं उनका बंटवारा कीजिए। आप अगर सत्ता चलाना चाहते हैं तो सत्ता चलाइए, लेकिन भारतीयों के पास भी कुछ शक्तियाँ प्रदान कीजिए, ठीक है। तो इसी के तहत प्रांतों में पहली बार डायआर्की 1919 के एक्ट के द्वारा स्टार्ट की गई थी, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसके तहत क्या कहा गया कि जो प्रांतीय विषय इनको दो विषयों में बांट दिया गया, एक तो ट्रांसफरेबल और एक रिजर्व, ठीक है, हस्तांतरित विषय जिसको बोल सकते हैं। इसका मतलब क्या था कि with the advice of minister, मतलब गवर्नर का शासन जो होता था इस कार्य में वो उन मंत्रियों की सलाह लेता था जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी थे। और आरक्षित विषयों में इसमें वो रिजर्व्ड सब्जेक्ट थे जिनको वो without the advice of minister, मतलब अपनी गवर्नर जो कार्यपालिका है, कार्यपालिका परिषद की सहायता से शासन तो करता था, लेकिन विधान परिषद के प्रति वो क्या था, उत्तरदायी नहीं था। मतलब और बोला ऐसा जाता है कि जो प्रांतीय विषय जब बांटे गए तो उनमें से जो इम्पोर्टेंस ज़्यादा, मतलब जो जैसे राजस्व हो गया, है ना, जो वहाँ का मुख्य मुख्य विषय थे, मुख्य मुख्य जो चीज़ें कार्य थे, वो सारे के सारे रिजर्व्ड सब्जेक्ट में रखे गए। अर्थात कहने का मतलब क्या है, एक दिखावा मात्र करा गया कि देखिए भाई हमें डिवीज़न ऑफ पावर हमने दे दी है तुम्हें प्रांतों को कि कुछ विषय आपके पास रहेंगे, कुछ काम हम राज्यों में जो विधायी सदस्य हैं उनसे पूछ के करेंगे और कुछ विषय ऐसे होंगे जिनमें हम उनसे पूछने के लिए बाध्य नहीं होंगे। तो बोला जाता है या हम देखते हैं, प्रत्यक्ष रूप से भी देखते हैं इतिहास में कि वे सब्जेक्ट उन्होंने अपने पास रिजर्व रखे जो सबसे ज़्यादा महत्व के थे। ठीक है, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। इस एक्ट के द्वारा भारत में पहली बार बाइकैमरलिज्म या द्विसदनात्मक व्यवस्था, कहने का मतलब लोकसभा और राज्यसभा की शुरुआत हुई थी और प्रत्यक्ष निर्वाचन व्यवस्था की भी शुरुआत इस अधिनियम के द्वारा हुई थी। और दूसरी चीज़ इसमें यह था कि 1909 में मॉर्ले मिंटो एक्ट के द्वारा जो सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम दिया गया था मुस्लिमों को, 1919 के अधिनियम के द्वारा उसको बढ़ा के, उसको विस्तृत करके, उसको अब केवल मुस्लिमों तक न रख करके यहाँ पर सिखों, भारतीय ईसाइयों और आंग्ल भारतीयों तथा यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन के सिद्धांत को विस्तारित कर दिया गया। Very important, very very important. 1919 में जो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत होती है उसके तहत केवल मुस्लिमों के लिए सेपरेट इलेक्टोरल था, लेकिन 1919 के तहत 9 से 19 में ये चीज़ें चेंज हो जाती हैं और यहाँ पर सिस्टम क्या बनाया जाता है कि केवल मुस्लिम्स के लिए न रह के सिखों, भारतीयों, ईसाइयों और आंग्ल भारतीयों, यूरोपियों के लिए भी इसको पृथक कर दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट, भारत में पहली बार केंद्रीय बजट जो है उसको राज्य के बजट से अलग कर दिया, अर्थात राज्य विधानसभाओं को अपना बजट स्वयं बनाने के लिए इसमें अधिकृत कर दिया गया था। सीमित संख्या में लोगों को मताधिकार प्राप्त किया गया। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी जो अंग्रेजों ने भारतीयों को कभी भी नहीं दिया था, उसमें केवल दस इंडियंस, दस परसेंट इंडियंस को ही यहाँ पर वोटिंग राइट्स थे। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ से आप समझ सकते हैं क्लियरली कि भारत में गांधी जी का क्या रोल था, भारत में गांधी जी का स्वतंत्रता आंदोलन में क्या रोल है, वो केवल इस बात से आप समझ सकते हैं कि भारत में केवल 10% लोग ही ऐसे हैं जिनको अपनी सरकार चुनने का अधिकार है, या यूँ कहें कि 10%, क्योंकि उसमें जो लिटरेसी लेवल था वो भी लगभग बहुत कम था, सात आठ परसेंट, नौ परसेंट, इतनी साक्षरता। तो सात या आठ परसेंट की लिटरेसी रेट वाले देश को आप ये समझा रहे हो कि बाई कैमरलिज्म क्या है, है ना, यहाँ पर जो द्वैत शासन व्यवस्था है, डायआर्की है, वो समझा रहे हो, है ना, सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम चला रहे हो। मतलब ऐसे व्यक्तियों को आप ये सारी चीज़ें समझा रहे हो जो पढ़ना लिखना ही नहीं जानते, और इसके बावजूद मात्र 1919 से लेकर के, या यूँ कहें कि 1909 में जब ये चीज़ लागू हो रही है तब से लेकर के 1947 में भारत को फाइनली आज़ादी दिला दे रहे हैं। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। मतलब ब्रिटिश कॉलोनी से एक इंडिपेंडेंट जो स्टेट है, एक इंडिपेंडेंट नेशन के रूप में आप भारत को ला रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल इसलिए गांधी जी को यहाँ पर गांधी जी के द्वारा या जो भी हमारे स्वतंत्रता आंदोलन के जो बड़े बड़े धुरंधर नेता हैं, उनको हमें डिवोट करना चाहिए। उनके प्रति एक श्रद्धा या आस्था इसलिए भी हमारी अधिक बन जाती है कि मात्र छः या सात परसेंट वाले लोगों से जिनको ये सारी चीज़ें का कुछ अता पता नहीं है, उनसे लड़, उनके साथ लड़के अंग्रेज़ों के विरुद्ध हमने भारत को आज़ादी दिलाई थी, ठीक है? तो big hats off to all those freedom fighters, ठीक। नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं कि अब 1919 में जो ये सारे प्रावधान किए गए, इसके लिए वहाँ पर ब्रिटिश सरकार के द्वारा बोला कि हम अगले 10 साल में फिर से एक ऐसा कमीशन बनाएँगे जो इन सब चीज़ों को देखेगा कि भारत में ये चीज़ें वाकई काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। लेकिन इसी बीच दस साल से पहले ही भारत सॉरी, ब्रिटेन में वहाँ पर सत्ता परिवर्तन होता है, नई सरकार आती है, तो चुनाव होने थे, तो चुनाव होने के एवज में दस साल से पहले ही भारत में 1927 में एक कमीशन को भेजा जाता है और उस कमीशन का नाम आप सभी को पता है क्या, Simon commission. Sir John Simon के नेतृत्व में एक सात सदस्यीय वैधानिक आयोग भारत में आता है फरवरी 1928 में। गठन उसका होता है साइमन कमीशन का नवंबर 1927 में। भारत में वो आता है 1928 में और उन्नीस उन्नीस सौ अट्ठाईस से वो रिपोर्ट अपनी प्रस्तुत करता है 1930 में। तो इस सबको बोला गया था साइमन कमीशन। इसमें आप इसका इतिहास हम स्वतंत्र स्वतंत्रता आंदोलन जब पढ़ेंगे तो उसमें पूरे डिटेल से इसको पढ़ेंगे। तो इसके बीच जब अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है तो उसमें वो देता है जो भी पैक्ट है कि द्वैत शासन राज्यों में सरकार का विस्तार किया जाएगा, ब्रिटिश भारत में संघ की स्थापना, सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को जारी रखना, इन सभी सिफारिशों के विचार के लिए इसके बाद ब्रिटिश सरकार के द्वारा तीन गोलमेज सम्मेलन आयोजित कराए जाते हैं nineteen thirty one, thirty two, thirty one में। इसके बाद ये डेट आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस पर विचार करने के लिए ब्रिटिश सरकार भारतीयों को आमंत्रित करती है कि ये चीज़ें होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब इन्हीं सभी के बीच में हम देखते हैं एक और चीज़, ब्रिटिश प्रधानमंत्री उस समय तत्कालीन जो जॉन सॉरी रैमजे मैकडोनल्ड थे, उनके द्वारा अगस्त 1932 में एक चीज़ और होती है यहाँ पर, कम्युनल अवार्ड, सांप्रदायिक अवार्ड, ठीक है। कम्युनल अवार्ड यहाँ पर घोषित किया जाता है। इसमें क्या था, 1909 में हम देख चुके हैं मुस्लिमों के लिए था, फिर 1919 में हम देखते हैं कि मुस्लिमों के लिए ही न होकर के अब वो सिखों के लिए, आंग्ल भारतीयों के लिए, ईसाइयों के लिए या यूरोपियों के लिए भी इसको बढ़ा दिया गया था। अब 1932 में आकर के इसको और बढ़ा दिया गया। अब ये क्या कर दिया गया कि दलितों के लिए भी पृथक निर्वाचन व्यवस्था को बढ़ा दिया गया। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि गांधी जी और जो दलित नेता थे अंबेडकर, उसमें उनका जो दलित नेताओं का सबसे बड़ा चेहरा थे, उनके बीच में मतभेद होना शुरू हो जाते हैं। गांधी जी इसलिए इसका विरोध करते हैं क्योंकि वो बोलते हैं कि इससे भारत का जो समाज है, भारतीय समाज जो हिंदू हैं, हिंदू भी आपस में क्या हो जाएँगे, बढ़ जाएँगे, हिंदू में भी विभाजन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, हिंदू भी आपस में बंटवारे में बढ़ जाएँगे। लेकिन जो अंबेडकर थे अंबेडकर बोलते थे कि इनकी जो दशा है वो जो भारतीय समाज में दलितों या अन्य पिछड़ा वर्ग या निम्न वर्गों की जो दशा है वो भी किसी भेदभाव से कम नहीं है, वो किसी ऑलरेडी बंटवारे से कम नहीं है, वो किसी हिंदू मुसलमान से कम नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए वो भी सांप्रदायिक निर्वाचन जो पृथक निर्वाचन है, इस पृथक निर्वाचन की डिमांड करते हैं। और इसी उसमें एवज में हम देखते हैं कि गांधी जी ने अपना पुणे की यरवदा जेल में अनशन प्रारंभ कर दिया था और जो बाद में हम देखते हैं कि पूना पैक्ट होता है गांधी जी और अंबेडकर के बीच, या यूँ कहें कि कांग्रेसियों और दलित नेताओं के बीच में पूना पैक्ट होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है जो कि भारत का भारत शासन अधिनियम 1935। भारत का जो वर्तमान कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसकी जो मूलभूत आस्था है या मूलभूत आत्मा है या यूँ कहें कि उसका जो स्ट्रक्चर है, फ्रेमवर्क है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो ये था, भारत शासन अधिनियम था, वही 1935 का आज भी अधिनियम है, क्योंकि इसमें वो सारी चीज़ें लगभग शामिल कर दी गई थी जो बाद में चल के हमने 1947 में भारत आज़ाद होने के बाद जब हमारा संविधान बना तो उसमें हमने इसमें से बहुत सारी चीज़ों को एड ऑन किया था, ठीक है। इसके तहत क्या गया, हमारे वर्तमान भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत भी है ऑल इंडिया फेडरेशन या अखिल भारतीय संघ बनाने की बात की गई थी, जिसमें प्रांत और रजवाड़े थे। अब प्रांत और रजवाड़े किस मतलब एक फेडरेशन बना दिया गया, ठीक है, फेडरेशन, ठीक है, फेडरेशन बना दिया गया। फेडरेशन का मतलब क्या होता है? फेडरेशन का मतलब ये हुआ कि आपके पास आ, मतलब प्रांत और प्रिंसली स्टेट्स वहाँ पर हैं, ठीक है, जो आ, आपके पास लीगल रूलिंग होगी या आपको आ, अपने अधिनियम बनाने के जो होगा वो आपको अधिनियम इत्यादि बनाने के अधिकार जो होगा, ठीक है, लीगल राइट्स आपको प्रदान किए जाएंगे अलग से, लेकिन जो जो राजा होगा या जो शासन होगा वो किसी इंपीरियल पावर के अधीन ही होगा। फेडरेशन का मतलब आपको अलग से स्वतंत्रता तो दी जा रही है कि आप अपने लिए अलग कानून बना सको, लेकिन जो आपके ऊपर राज किया जाएगा वो अभी भी वो जो राज होगा वो उस समय की उस इंपीरियल पावर के अधीन ही होगा जो कि थी ब्रिटिश क्राउन या ब्रिटिश प्रिंस के पास, ठीक है। ऑल इंडिया फेडरेशन की जब हमारे यहाँ पर बात होती है तो प्रांत और प्रोविंसेस बन, प्रांत या प्रोविंसेस जिसमें बोलते हैं कि टेक्निकली कॉलोनीज यही थी, मतलब जो वास्तव में ब्रिटिश कॉलोनी थी वो यही प्रांत थे, क्योंकि प्रिंसली स्टेट्स का अपना अलग से था, प्रिंसली स्टेट अपने अलग तरीके से चलते, वो पूरा अंग्रेजी राज से कट के चलते थे। बस अंग्रेज़ों के पास उनके दो अधिकार थे कि वो एक्सटर्नल डिफेंस और एक्सटर्नल अफेयर्स को अंग्रेजी सरकार संभालती थी, ठीक है। इस अधिनियम के तहत सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अब आती है two division of power. Two division of power का मतलब राज्य और केंद्र बीच की जो सूचियाँ थी, विषय थे, उनको तीन सूचियों में बांट दिया गया, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में, ठीक है।
और प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त करके इस अधिनियम के तहत केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को शुरू कर दिया गया था। देखिए, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली हमारी कब से शुरू हो रही थी? 1919 में, 1919 में, और समाप्त कब कर दी गई? 1935 में। अब केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को कब से शुरू किया गया? 1935 के एक्ट के तहत, ठीक है। इस अधिनियम के तहत अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के द्वारा स्थापित भारत परिषद को यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, आरबीआई की स्थापना इस एक्ट के द्वारा की गई थी और उन्नीस सौ सैंतीस पे एक संघीय न्यायालय की भी यहाँ पर स्थापना की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अगस्त प्रस्ताव। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 को, क्योंकि कॉलोनाइजेशन मुक्त के पश्चात हमारा सबसे पहला ही एम यही था कि हम डोमिनेंट स्टेट चाहते थे, ठीक है। डोमिनेंट स्टेट कहने का मतलब कि लीगल इंडिपेंडेंस, वहाँ पर लीगल इंडिपेंडेंस होगी और दूसरा जो हेड ऑफ द स्टेट होगा वो उस राजा का या उस स्टेट का राजा या रानी ही होगा। अब देखिए, हमारे पास अगर लीगल इंडिपेंडेंस आती तो हमारे लिए अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का हमारे पास रास्ता था, और अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाते तो उसके लिए फिर कहने का मतलब क्या है कि हम अपने लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन चाहते थे, और वो कॉन्स्टिट्यूशन कैसे आता जब हमारे पास अपनी लीगल इंडिपेंडेंस होती, और वो लीगल इंडिपेंडेंस कब आती जब हमको डोमिनियन का एक डोमिनियन का एक स्टेटस मिल जाता, ठीक है। ये सारी चीज़ें इसमें हम दे रखी हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 को ये चीज़ें हुई थी। अब देखिए अगस्त प्रस्ताव आया क्यों था? अगस्त प्रस्ताव आया इसलिए था क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन पर हमला कर, कर देता है जर्मनी, और ब्रिटेन पर जब जर्मनी हमला कर देता है तो यहाँ पर लिन लिथगो, लॉर्ड लिन लिथगो जो थे उन्होंने भारतीयों से पूछे बिना ही भारतीयों को क्या कर दिया कि हम जर्मनी के खिलाफ हैं। अब जर्मनी के खिलाफ हैं जब ये घोषणा कर दी गई तो उन्होंने इसके एवज में एक you know प्रस्ताव रखा, प्रपोजल रखा कि अगर आप ऐसा करते हैं कि ब्रिटिश शासन का या ब्रिटिश सेना का आप साथ देते हैं, अंग्रेजों का आप अगर आप साथ देते हैं जर्मनी के खिलाफ, तो एक काम हम कर सकते हैं कि आपको डोमिनियन का स्टेटस दे देंगे। और यही तो हम चाहते थे कि हमको डोमिनियन का स्टेटस मिले, और डोमिनियन का स्टेटस जब दे देंगे तभी तो लीगल इंडिपेंडेंस आएगी, और लीगल इंडिपेंडेंस जब आएगी तो हम अपने लिए अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना सकते हैं, और कॉन्स्टिट्यूशन जब बना सकते हैं, भारतीय जो जवाहरलाल नेहरू ने भी बोला था कि भारत का जो संविधान होगा वो एक ऐसी संविधान सभा के द्वारा बनाया जाएगा जिसका चुनाव, जिसमें जो चुने गए प्रतिनिधि होंगे वो वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाए जाएंगे। कहने का मतलब हम धीरे धीरे अब अपने लिए एक फ्रेमवर्क तैयार करते जा रहे थे, स्वतंत्रता की ओर भी आगे बढ़ रहे थे, या यूँ कहें कि द्वितीय विश्व युद्ध का होना भारत के लिए क्या था, एक बहुत ही वरदान के रूप में साबित हुआ। हालांकि उसमें इतने लोग मरे थे, हाँ कहना गलत होगा कि वो वरदान था। भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर देखें तो हम भारतीयों के लिए जो भी ये संघर्ष चल रहा था उसके लिए वो एक वरदान के रूप में साबित हुआ था, ठीक है। इसके बाद क्रिप्स मिशन आता है। क्रिप्स मिशन जिसमें कि तीन मेंबर थे, Stafford Cripps, A V Alexander और पैथिक लॉरेंस। इसमें जो हमारा अगस्त प्रस्ताव था उसी की जो बातें थी उनको दोहराई गई थी, इसलिए क्रिप्स मिशन को बोल भी दिया जाता है कि ये बैकडेटेड चेक के रूप में गांधी जी के द्वारा इसको प्रोनाउंस भी किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट हम देखते हैं, अब इसी चीज़ को देखते हुए, क्रिप्स मिशन की असफलता को देखते हुए ही 9 अगस्त 1942, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन की यहाँ पर गांधी जी के द्वारा शुरुआत कर दी जाती है और इसमें नारा दे दिया जाता है कि अब करो या मरो, डू और डाई का नारा जब इसमें दे दिया जाता है, ठीक है। अब इसके बाद 1946 में आता है कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन के तहत भी इसमें भी वही बात जो दोहराई गई थी जो क्रिप्स मिशन में दोहराई गई, लेकिन इस बार वो मुस्लिम लीग को मनाने में सफल रहे, क्योंकि इससे पहले जो भी प्रस्ताव आते हैं, अगस्त प्रस्ताव हो, क्रिप्स मिशन हो, ठीक है, वो सारी चीज़ें में पाकिस्तान की अलग पाकिस्तान की मांग को लेकर हमेशा हमेशा अलग पाकिस्तान की मांग को लेकर मुस्लिम लीग हमेशा दरकिनार हो जाती थी या अपना पत्ता काट लेती थी वहाँ से कि भाई जो भी प्रस्ताव आ गया उसमें बोला कि पाकिस्तान अलग पाकिस्तान की नींव रखेंगे, ऐसा तो कहीं बोला ही नहीं गया है। और इसी बात को लेके मुस्लिम लीग वहाँ पर हर बात हर बार वहाँ पर अपना जो दरकिनार हो जाती थी, ठीक है। लेकिन इस बार वो मुस्लिम लीग को मनाने में सफल हो गए थे, ठीक। अब इम्पोर्टेंट चीज़ आती है 1947 का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, ठीक है। कैबिनेट योजना के द्वारा सुझाए गए प्रस्ताव के आधार पर नवंबर 1946 में संविधान सभा का गठन होता है और संविधान सभा के गठन के बाद से संविधान निर्माण की पूरी प्रक्रिया उसको हम एक अलग वीडियो के माध्यम से आप सभी के सामने लाएँगे। तो जब ये सारी चीज़ें हो जाती तो भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस का अधिनियम आता है, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। इसके तहत क्या-क्या प्रावधान किए गए कि 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को पीएम क्लेमेंट एटली के द्वारा वहाँ पर घोषणा की गई कि 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में ब्रिटिश शासन की समाप्ति हो जाएगी। लेकिन इसी बीच 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने विभाजन की एक योजना पेश की थी जिसको बोला जाता है माउंटबेटन योजना। It was the first time ever that demand of Pakistan was accepted by the Britishers. और ये शायद पहला ऐसा मौका था जब पृथक पाकिस्तान की मांग को ब्रिटिशों के द्वारा स्वीकार कर लिया गया था। कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने इसको स्वीकार कर लिया था, ठीक है, दोनों के अपने अपने रीजन्स थे। अब इसमें ये चीज़ें अपने इंपॉर्टेंट हैं, ये याद रखने कि जो भारतीय स्वतंत्रता का अध्यादेश था वो ब्रिटिश संसद में कब पेश किया गया था, 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। 18 जुलाई को इसको वहाँ पर ब्रिटिश राजशाही के द्वारा इसको पास कर दिया गया था और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से यह अधिनियम लागू हुआ था। तो ठीक है, तो अब इसमें क्या क्या है कि भारत को विभाजित करके दो डोमिनियन संप्रभु राष्ट्र सोवरेन कंट्रीज बना दी गई थी, ठीक है। वाइसराय का पद इसने समाप्त कर दिया। दोनों डोमिनियन राज्य में गवर्नर जनरल का पद सृजित किया गया जिसकी नियुक्ति राष्ट्र, नए राष्ट्र की कैबिनेट की सिफारिश पर ब्रिटेन के ताज को करनी थी। और इसी के तहत भारत में हम देखते हैं कि भारत में गवर्नर जनरल यहाँ पर चूँकि वाइसराय का पद समाप्त कर दिया गया था और गवर्नर जनरल का पद यहाँ पर सृजन किया गया था दोबारा, जो कि समाप्त हो गया था अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के द्वारा। तो अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम से उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम तक वो वायसराय रहा और उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम के बाद पुनः गवर्नर जनरल का पद बना के भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन को बनाया गया, ठीक है। इसलिए हम बोलते हैं कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन।
ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की भी समाप्ति की घोषणा की गई थी, अर्थात लैप्स ऑफ ब्रिटिश पैरामाउंसी यहाँ पर हम देखने को मिलते हैं। और इस नेता, ये, इससे शाही उपाधि से भारत का सम्राट पद जो है वो भी समाप्त कर दिया था। जो ब्रिटिश सम्राट थे उसकी शाही उपाधि से उसको एक अन्य नाम से भी जाना जाता था ना, भारत का सम्राट, क्योंकि कॉलोनी था, तो उसको भी समाप्त कर दिया। अर्थात नो हिज या her majesty government, H M G जिसको बोलते हैं, वो यहाँ पर क्या था, इसका भी अंत हो गया। ठीक है, भारत में ब्रिटिश क्राउन की जो सरकार थी या ब्रिटिश शासन जो होता था क्राउन के अधीन, उसको बोला जाता था H M G, her majesty government. ठीक है, ब्रिटेन की महारानी के अधीन। तो एच एम जी का भी यहाँ पर क्या हो गया, अंत हो गया था। किसके द्वारा, इस अधिनियम के द्वारा। लॉर्ड माउंटबेटन पहले गवर्नर जनरल बने और जवाहरलाल नेहरू को भारत के प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई। ठीक है, और 1946 में बनी संविधान सभा को स्वतंत्र भारतीय डोमिनियन की संसद के रूप में ही स्वीकार किया गया और दोनों डोमिनियन राज्यों के बीच सीमा का निर्धारण जो था रेडक्लिफ की अध्यक्षता में सीमा आयोग के द्वारा किया गया था। इसलिए हम देखते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच की जो विभाजन रेखा उसको हम रेडक्लिफ लाइन कहते हैं। और जो एंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन था वो वही था जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के 1935 के एक्ट के तहत यहाँ पे हम लोग वो पहले जिसको देख चुके थे। ठीक है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भारत की आज़ादी के बाद जो एंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन था वो एंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन किस फॉर्म में था, वो, वो था जो भारत परिषद अधिनियम 1935 का। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से 1773 से लेकर के 1947 तक की इस यात्रा से, यात्रा में बहुत कुछ जानने को मिला होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और जितने भी आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम हैं में जितने भी क्वेश्चन इससे आए हुए हैं, चाहे वो यूपीएससी हो, चाहे वो स्टेट पीसीएस हो, चाहे वो ग्रुप सी हो, चाहे वो एसएससी के एग्जाम हो, आप लोग पुराने पेपर्स देख सकते हैं और इस लेक्चर को देख सकते हैं। दोनों को जब आप कंपैरिजन करेंगे, मिलाएंगे, इसके आधार पर आप तय कर सकते हैं कि वाकई आपने जो पढ़ा है वो एक वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपने पढ़ी है। और ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए बार-बार लेकर आएंगे। उम्मीद करते हैं कि इसी सीरीज़ को हम कंटिन्यू भी आगे करते रहेंगे जो इंडियन पॉलिटी की सीरीज़ है। तो अगर आप लोग अभी तक नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस सीरीज़ से आप जुड़े रहें। जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए, आप इसको देख पाएँ और अपनी तैयारी को कंटिन्यूस, कंटिन्यूसली आगे बढ़ा पाएँ। ठीक है, तो जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much for watching.